तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। डिस्कस करते हैं JEE main 2024 में आया binomial theorem का ये शानदार सवाल। सवाल क्या कहता है? Let m and n be the coefficient of seventh and thirteenth terms respectively. यानी सेवेंथ टर्म का जो कोएफिशिएंट होने वाला है उसे हम m कहेंगे और जो थर्टींथ टर्म का कोएफिशिएंट होने वाला है उसे हम n कहेंगे। एक्सपेंशन आपको ये दिया गया है और इस एक्सपेंशन में आपको n by m raise to the power one by three की वैल्यू बतानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे भाई, हमारे सामने एक्सपेंशन है तो सबसे पहले हम जनरल टर्म लिखेंगे। तो जनरल टर्म हमारी हो जाएगी T R plus one is equal to N C R, N C R यानी एटीन सी आर, पहले वाले की पावर एन माइनस आर, तो पहला वाला है वन बाई थ्री एक्स की पावर वन बाई थ्री, इसकी पावर एन माइनस आर यानी एटीन माइनस आर, और दूसरे की पावर आर, और दूसरा है अपना one by two x raise to the power two by three की पावर आर. और इसे थोड़ा सा जो है वो हम अच्छे से लिखेंगे तो ये हमारा बन जाएगा T R plus one, general term हमारी बन जाएगी एटीन सी आर, भाई ये वन बाई थ्री की पावर एटीन माइनस आर हो जाएगा, वन बाई थ्री की पावर एटीन माइनस आर हो जाएगा, और ये x की पावर कितना हो जाएगा eighteen minus r by three, power की पावर मल्टीप्लाई होती है। ऐसे ही टू की पावर आर हो जाएगा और x की पावर हो जाएगा टू आर बाई थ्री, power की पावर मल्टीप्लाई होंगे ना तो x की पावर हो जाएगा टू आर बाई थ्री, ऊपर जाएगा तो x की पावर हो जाएगा minus two r by three. इन दोनों को हम क्लब कर लेंगे, आपस में मिला लेंगे, तो टी आर प्लस वन हमारे सामने आ जाएगा एटीन सी आर, एक्स की पावर हम जब कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा eighteen minus three r by three, eighteen minus three r by three, और नीचे हमारे पास थ्री की पावर एटीन माइनस आर है और टू की पावर आर है। अब आपसे कहा गया है सेवेंथ टर्म, सेवेंथ टर्म जब आएगी जब आर को सिक्स रखेंगे और जो उसका कोएफिशिएंट आएगा उसे हम एम कहेंगे, तो आर को सिक्स पुट कर दीजिए तो टर्म सेवन निकल के आ रही है, कितनी आ रही है eighteen C six, six into three eighteen, eighteen minus eighteen zero by three zero, x raise to the power zero is one, खत्म हो जाएगा। डिवाइड बाय थ्री की power eighteen minus six is twelve and two की पावर इज सिक्स। एक्स आर की जगह सिक्स पुट किया, eighteen minus six is twelve, three की पावर ट्वेल्व और टू की पावर सिक्स। तो ये तो हमारी आई सेवेंथ टर्म टी सेवन जब आर को सिक्स पुट किया, और इस पूरे को ये इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स आई है तो ये पूरा ही कोएफिशिएंट ऑफ सेवेंथ टर्म है एंड that is M, ये पूरी एम की वैल्यू है, एन की वैल्यू निकालते हैं।
थर्टींथ टर्म निकालनी पड़ेगी। तो इस बार आर को थोड़ा सा रंग बदलते हैं, आर को पुट कर रहे हैं 12। जब आप आर को 12 पुट करेंगे तो टर्म आएगी आपकी 13, तो ये आएगा eighteen C twelve, eighteen C twelve, x की पावर भाई 12 into three thirty six, eighteen minus thirty six minus eighteen by three minus six, x की पावर माइनस सिक्स आएगा। लेकिन हमें तो कोएफिशिएंट देखना है ना, तो वो तो एक्स की पावर सिक्स की माइनस सिक्स की बगल वाला होगा। थ्री की पावर एटीन माइनस ट्वेल्व सिक्स, टू की पावर ट्वेल्व। अब जो n की वैल्यू हो जाएगी वो कोएफिशिएंट है, तो n की वैल्यू इतनी हो जाएगी बेटा जी, ये सब n की वैल्यू है। तो आपको जानना है n बाई m, तो दिस यानी eighteen C twelve divided by three की पावर सिक्स, टू की पावर ट्वेल्व डिवाइडेड बाय n, तो ये हमारा है एटीन सी सिक्स, थ्री की पावर ट्वेल्व, टू की पावर सिक्स। ये हमारा बन चुका है n बाई m, और n by m raise to the power भी हमें कितना चाहिए, वन बाई थ्री, तो इस होल की पावर भी हमें वन बाई थ्री चाहिए। और हम जानते हैं कि एनसीआर बराबर होता है, एनसीआर बराबर होता है एनसी एन माइनस आर के। यही रीजन है कि एटीन सी ट्वेल्व जो है वो बराबर होता है एटीन सी सिक्स के, कट जाएगा। थ्री की पावर सिक्स, टू की पावर सिक्स, टू की पावर ट्वेल्व को काटेगी, टू की पावर सिक्स बचेगा। थ्री की पावर सिक्स, थ्री की पावर ट्वेल्व को बांटेगी, थ्री की पावर सिक्स बचेगा। वो वाला यहाँ आके लिख देंगे हम, तो ये हमारा बन जाएगा थ्री की पावर सिक्स बाई टू की पावर सिक्स होल की पावर वन बाई थ्री। इसे हम लिख सकते हैं थ्री बाई टू होल की power six into one by three, power की पावर मल्टीप्लाई होती है, तो ये हमारा आ जाएगा नाइन बाई फोर। और नाइन बाई फोर अगर ये आ जाएगा तो हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा।